कांग्रेस ने किया महागठबंधन, मोदी शाह के उड़े होश, भाजपा में मचा हड़कंप। आपको बता दें कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एकजुटता से टक्कर देने के लिए विपक्षी एकता की बढ़ती मांग के बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विदेश से लौटने के बाद कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी से मिलने वाले हैं। कांग्रेस के एक बड़े नेता ने शुक्रवार को इसका खुलासा किया। पीएम का चेहरा घोषित करने को लेकर विपक्षी खेमे में बढ़ रही गतिविधियों के हिसाब से इसे बड़ा कदम बनाया जा रहा है। हाल ही में पटना में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कहा था कि अन्य सभी विपक्षी दल गायब हो जाएंगे और देश में केवल बीजेपी ही मौजूद रहेगी। उन्होंने ये भी कहा है कि अगर बिखरी हुई धर्मनिरपेक्ष ताकतें हाथ मिला लें तो बीजेपी को आसानी से सत्ता से उखाड़ फेंका जा सकता है। शर्मा ने यह भी कहा है कि दोनों नेता इस बारे में राजनीति पर भी चर्चा करेंगे कि कैसे एकजुट होकर लड़ाई लड़ी जाए और लड़ाई को तार्किक अंजाम तक पहुंचाया जाए। सोनिया और नीतीश के बीच ये पहली बैठक होगी क्योंकि पिछले महीने लालू प्रसाद की आरजेडी, कांग्रेस और पांच अन्य पार्टियों के साथ नई सरकार बनाने के लिए बाद में बीजेपी से अलग हो गए थे। मीडिया रिपोर्ट्सों ने भी कहा है कि सोनिया ही थी जिन्होंने बिहार में महागठबंधन सरकार के गठन में मध्य।